सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। तो आप लोगों ने मेरी ये वाली वीडियो देखी होगी जहाँ पर मैंने कॉलेज के बारे में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आप सभी को दी थी। आपके जितने भी बेसिक डाउट्स थे वो मैंने इस वीडियो में क्लियर किए थे, लाइक placements के रिलेटेड, टीचिंग स्टाफ या फिर कॉलेज कैंपस और फीस, एडमिशन प्रोसेस से बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने इस वीडियो में क्लियर किए हैं ऑलरेडी। आपने अगर ये वीडियो नहीं देखी है तो इसका जो लिंक है वो मैं आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो ये वीडियो आप ज़रूर वॉच कीजिए। और ये जो वीडियो होने वाली है उसका एक्सटेंडेड वर्जन होने वाली है, क्योंकि उस वीडियो में मैंने बहुत सारे डाउट्स क्लियर किए थे, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे क्वेश्चन है कि जो बाकी है और उस वीडियो के कमेंट्स के जो क्वेश्चन है वो इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ। क्योंकि अभी जो है जो कैप राउंड है वो पहला कैप राउंड हो चुका है, तो बहुत सारे लोगों को जो simca कॉलेज है, Sinhagad institute of management and computer application, वो मिला है। और अभी मैं पर्सनली मेरा mba अभी कंप्लीट हो चुका है, मैं अभी मेरा सेकंड ईयर कंप्लीट हो चुका है, मेरा फाइनल एग्जाम अभी चल रहा है। तो मैं अपना एक पर्सनल रिव्यू आप सभी को एक Honest Review देने वाला हूँ simca के बारे में। अगर आपको simca मिला है तो आपको लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए, और वो क्यों, रीज़न क्या होने वाले है, क्यों लेना है या फिर कहीं क्यों नहीं लेना। तो हम प्रोज और कॉन्स में बात करेंगे तो आपको अपना डिसीजन बनाने में आसानी होगी। लाइक हम placements के बारे में भी फिर से बात करेंगे, क्योंकि उससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस मुझे Instagram पे बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं, तो placements के रिलेटेड और टीचिंग स्टाफ कैंपस के बारे में भी हम बाद में थोड़ा बात कर लेंगे। और जो मेन कैंपस है siom, तो उसके बारे में भी हम बात करने वाले हैं। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस में आपको इस वीडियो में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए पहली बात तो, क्योंकि I think इतनी सारी इन्फॉर्मेशन से आपको अच्छी वैल्यू मिलेगी, बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। तो आप इतना तो कर ही सकते हो कि चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो, तो कर लो यार सब्सक्राइब। और मैं अलग से एक वीडियो भी बनाने वाला हूँ जहाँ पर मैं जो कमेंट्स है तो उनके क्यू एन ए सेशन बनाऊंगा, लाइक मैं उन क्वेश्चंस के आंसर करूँगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, तो जब भी मैं वो वाली वीडियो डालूँ तो आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाए। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं simca के बारे में कि अगर आपको simca अभी कैप राउंड वन हो चुका है, तो अगर आपको simca अभी कॉलेज मिला है तो आपको simca लेना चाहिए या फिर आपको कोई बेटर कॉलेज लेना चाहिए। तो मैं अपना अगर पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊँ simca के बारे में, तो simca कॉलेज अच्छा है, बहुत अच्छा है, क्योंकि जैसा देखा जाए तो टीचिंग स्टाफ्स के बारे में बात कर लेते हैं तो टीचिंग स्टाफ यहाँ का बहुत अच्छा है। जो पीएचडी लेवल के टीचर्स है या फिर लेक्चर्स वगैरह सब रेगुलरली होता है अगर आप करो लेक्चर तो। और अगर आप एक वर्किंग स्टूडेंट हो तो आपको कुछ नहीं करना, बस आपको एक रेगुलर लेक्चर आप नहीं कर सकते हो, तो आपको बस एक एप्लीकेशन देना है कॉलेज में कि आप एक वर्किंग हो, आपको अपने वर्क प्लेस से मिल जाएगा एप्लीकेशन, वो आप दे दो कॉलेज में, तो आपको रेगुलर लेक्चर करने की ज़रूरत है नहीं। और बाकी placement के बारे में बात कर लेते हैं तो जो placement है वो ऑब्वियसली, जो कि मैंने पहले वीडियो में भी बताया था कि वो सेंट्रल placement है, लाइक जो सीपीसी है सेंट्रल placement सेल, तो वो है siom में, जो कि मेन कैंपस है वडगांव में।
तो वहाँ पर कैसा है कि जो कोई कंपनी आती है, एग्जांपल के तौर पर देखा जाए तो लाइक समझो डिलाइट आ रही, आ रही है, तो कैंपस में जब आती है तो वो सभी Sinhgad के लिए आती है। वो मैटर नहीं करता कि आप कोंढवा से हो या फिर simca से हो या फिर एरंडवने से हो, जब कंपनी आती है तो सभी Sinhgad के लिए आती है। आपके जो कॉम्पिटिटर होते हैं वो सभी Sinhgad के बच्चे होते हैं, आपके सिर्फ आपके कैंपस वाले नहीं होते, वो सेंट्रल होते हैं, मतलब कि कंपनी आती है तो। और, और बात कर लेते हैं फ़ीस के बारे में, तो फ़ीस हर कॉलेज के हिसाब से अलग अलग होती है, हर कैंपस के हिसाब से, तो आपको वो कॉलेज को पूछ कर ही पता चलेगा कि एग्जैक्ट क्या होने वाली है। अगर मैं अपना बताऊँ तो जब मैंने एडमिशन लिया था तो ओपन की अराउंड 1.5 थी, वन ए ओनली एक साल की, तो पूरे इसकी तीन, तीन हो गई।
को पैसा बर्बाद बहन चोद।
हाँ, तो अभी बात कर लेते हैं नरे के बारे में। लाइक जो simca है वो आता है नरे में, जो कि पुणे से एक्चुअल सिटी से टेन टू फिफ्टीन किलोमीटर्स है, तो जो कि बहुत ही बाहर के साइड आता है। तो मेरा पर्सनली देखा जाए तो मुझे ये एरिया इतना पसंद नहीं है, वो इसलिए क्योंकि ऑब्वियसली सिटी से थोड़ा दूर है, तो आपको कोई बेसिकली अगर आपको थोड़ा घूमने जाना है सिटी में तो वो बहुत दूर पड़ता है, तो I think वो पॉसिबल नहीं पाता हो पाता हर टाइम पे, क्योंकि आप इतने दूर से आ रहे हो थोड़ा। क्योंकि क्या होता है कि जो आपका mba आ रहे हो तो सिर्फ पढ़ने के लिए नहीं आ रहे हो, क्योंकि आपका एक कॉलेज लाइफ भी होता है जो कि आपको एंजॉय करना है, जो कि कॉलेज के बाहर होता है। तो एरिया वाइज मुझे इतना पसंद नहीं है, लेकिन ठीक है, अगर क्योंकि क्या होता है ना कि अगर आप सिटी में रहते हो तो आपको ज़्यादा मतलब कि वहाँ पे जो स्टे वगैरह आप करोगे तो ऑब्वियसली फ्लैट या फिर पीजी वगैरह के रेट्स बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन जो कंपैरेटिवली जो नरे एरिया है वो ज़्यादा महंगा नहीं है। आप बहुत सारे फ्लैट्स रेंट पे मिल जाएंगे आपको बहुत चीप रेट में, और यहाँ पर खाना वगैरह मेस वगैरह भी अच्छा है, जो कि ज़्यादा पैसा नहीं लगता है, आपका बजट थोड़ा कम है। तो ऑब्वियसली ये एरिया, ये कॉलेज आपके लिए बहुत सूटेबल होने हो सकता है, बहुत अच्छा एरिया है कि मतलब ज़्यादा स्पेंड नहीं करना पड़ता। वैसे ही अगर आप सिटी में जाओगे एरंडवने या फिर एरंडवने या फिर कोई अदर कैंपसेस जो कि सिटी में आते हैं, तो आपको थोड़ा एक्सप्लोर, पुणे एक्सप्लोर कर सकते हो, थोड़ा घूमना फिरना, थोड़ा कॉलेज लाइफ एंजॉय भी होता है। तो लेकिन अगर आप पढ़ने के लिए आ रहे हो तो इधर ही आ जाओ simca में, कहीं और जाने की ज़रूरत है नहीं। और, और बात कर लेते हैं कि मतलब कि आपको एक बात बता देता हूँ मैं कि अगर आप अपने घर पे बैठ के डिसाइड कर रहे हो कि Sinhgad अच्छा है या नहीं, कौन सा कैंपस लेना चाहिए Sinhgad में से, तो घर पे बैठ के डिसाइड मत करो। आपके माइंड में जितने भी क्वेश्चन है, क्योंकि आप पूरे दो साल यहाँ पर पढ़ने वाले हो, स्टे करने वाले हो, तो एक विजिट करो कॉलेज को, थोड़ा घूमो, थोड़े कैंपसेस घूमो, तो आपके बहुत सारे डाउट्स वैसे ही क्लियर हो जाएंगे। तो थोड़ा इसको सीरियसली लो और कॉलेज को विजिट करो, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। और नेक्स्ट बात कर लेते हैं स्पेशलाइजेशन के बारे में, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब क्योंकि मेरा पर्सनल देखा जाए तो मैं आता हूँ कॉमर्स बैकग्राउंड से और मैंने एज ए स्पेशलाइजेशन चूज़ किया बिजनेस एनालिटिक्स, जो कि थोड़ा सा कंप्यूटर या फिर प्रोग्रामिंग आप थोड़ा सा पकड़ लो, इतना भी नहीं, बिजनेस रिसर्च वगैरह। तो मैंने वो क्यों लिया, क्योंकि मुझे प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिला। तो आप ऐसी मिस्टेक मत करो। अगर आप, मैं आपको बता दूं कि placement के हिसाब से अगर आप स्पेशलाइजेशन चूज चूज़ कर रहे हो, अगर आप placement के लिए अगर mba कर रहे हो तो सबसे बेस्ट ऑप्शन होने वाला है मार्केटिंग, ठीक है। मार्केटिंग बेस्ट ऑप्शन होने वाला है, सिर्फ placement के लिए बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि होता क्या है कि आप समझ लो कि हंड्रेड परसेंट कंपनीज अगर आ रही है कैंपस में तो more than sixty percent, around sixty percent सिर्फ मार्केटिंग के लिए आती है और बची हुई कुछ फोर्टी परसेंट वो बाकी स्पेशलाइजेशन के लिए आ जाएंगी, या फिर आप सिक्सटी से ज़्यादा भी करोगे तो मार्केटिंग के लिए बहुत आती है कंपनीज कंपेरेटिवली जो बाकी स्पेशलाइजेशन है, बाकी के लिए भी आती है लेकिन इतनी नहीं। तो और बात कर लेते हैं,
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है।
तो एक कंपैरिजन कर लेते हैं अभी कि आपको simca मिला है लेकिन आपको मिल सकता है समझो siom मेन भी मिल सकता है, तो आपको कौन सा लेना चाहिए। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा अपना पर्सनली कि आप siom ले लें, क्योंकि मेरे पास बहुत रफ नंबर है, मैं इसके बारे में श्योर नहीं हूँ पहली बात तो, लेकिन I think जितना मैंने रिसर्च किया है कि siom का इंटेक है सेवन ट्वेंटी, ये कम ज़्यादा भी हो सकता है, I don't know. तो सेवन ट्वेंटी उनका इंटेक है और जो बाकी कैंपसेस है लाइक मेरे कैंपस का है टू फोर्टी या थ्री हंड्रेड पकड़ लो, बाकी कैंपसेस का भी उतना ही है जो कि उसके अंडर में आते हैं थ्री हंड्रेड के आसपास। तो siom का बहुत ज़्यादा है इंटेक। तो जब आप कम्पीट करे, करोगे किसी भी कंपनी के लिए तो ऑब्वियसली जो siom के बच्चे वो बहुत ज़्यादा है, तो आपको उनके साथ कम्पीट करना पड़ेगा। क्योंकि अभी जितना मैंने देखा है कि जब भी सिलेक्शन का मेल आता है तो लिस्ट में मोर देन फिफ्टी सिक्सटी परसेंट तो siom के बच्चे सिलेक्ट हो जाते हैं और फिर आ जाते हैं कुछ simca से, sibar से या फिर जो बचे हुए कैंपसेस है वहाँ से। तो simca बेटर रहेगा क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा बच्चे। और मैं एक डिस्क्लेमर आप सभी के लिए बोल दूँ यहाँ पर कि मैंने ऐसा सुना है, I am not sure about it, लेकिन ऐसा बोलते भी है कि जो siom है तो उनका एक कहते हैं कि ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है उनके स्टूडेंट्स को जो कि siom के है, मतलब कि ट्वेंटी परसेंट उनको ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है कंपेरेटिवली बाकी स्टूडेंट्स के, तो इसी इसलिए भी उनका placement या फिर सिलेक्शन ज़्यादा होता है। तो I am not sure about it, ये बस ऐसा सुनने में आया है, इसलिए मैंने सोचा कि आपको साथ भी ये बात शेयर करनी चाहिए। और ऐसी बहुत सारी चीज़ें, और I think मैंने बहुत सारी चीज़ें आप सभी के लिए कवर कर दी। मैं क्यू एन ए वीडियो भी बनाऊंगा जिसमें अगर आपके कोई क्वेश्चंस रहते थे तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में डालिए और उस वीडियो का आंसर मैं उस वीडियो में करूँगा, तो आप ज़रूर कमेंट कीजिए। और मैंने बहुत सारी चीज़ें आप सभी के लिए क्लियर कर दी है, placement का भी हो गया, कैंपस, जो टीचिंग स्टाफ है, वैसे बेसिक क्वेश्चन है, मैंने अपना पर्सनल रिव्यू आपको दे दिया है कि आपको क्या लगता है। मुझे पर्सनली कॉलेज ठीक ठाक लगा क्योंकि कॉलेज अच्छा है, टीचिंग स्टाफ, placement का इतना मैटर नहीं करता कि आप कौन से कैंपस में हो, तो ओवरऑल सब सिमिलर ही है, लेकिन आपका परसेंटाइल अच्छा है, आपका बजट भी अच्छा है, तो siom ले लो, मेन कैंपस है, अच्छी चॉइस रहेगी।
और placement के बारे में बता दूं कि जो मैंने पहले भी बोला कि मार्केटिंग, अगर आप placement के लिए जॉब के लिए देख रहे हो तो मार्केटिंग बेस्ट रहेगा, क्योंकि ज़्यादा कंपनीज आती है। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने क्लियर कर दिए, फिर भी अगर आपका कोई रहता है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं उसका एक वीडियो बनाऊंगा अलग से। तो होपफुली मैंने अपना रिव्यू दे दिया है, Honest Review था ये, क्योंकि
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
ऑनेस्टी है। <laughs> तो होपफुली आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट डाल दीजिए आपके क्वेश्चंस, और मोस्ट इम्पोर्टेंटली चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपको इतनी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिल रही है, इतना इन्फॉर्मेशन मिल रही है, तो सब्सक्राइब तो बनता है। तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तब तक के लिए बाय, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। See you in the next video.
Give it to me like, give it to me like.